ये बहुत
शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है।
शांत मन हो तन हो शीतल, शांत मन हो तन हो शीतल,
ऐसे दुनिया बनानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से।
आज 27-10-2021 बाप दादा के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, अब सीखने के साथ साथ टीचर बन सिखाना भी है। ये पढ़ाई इस अंतिम जन्म के लिए ही है, इसलिए अच्छी रीति पढ़ो और पढ़ाओ। ठीक है मीठे बच्चे, क्या करना है? ये पढ़ाई अच्छी रीति पढ़नी भी है, सीखनी भी है, पढ़ानी भी है और सिखानी भी है। क्यों? क्योंकि ये पढ़ाई इस जन्म की, इस अंतिम जन्म के लिए ही है। प्रश्न है, सतयुग की राजधानी किस आधार पर स्थापन होती है? सतयुग में जो राजधानी बनेगी हमारी, उसका बेस क्या है? उत्तर है संगम की पढ़ाई के आधार पर। जैसा पढ़ेंगे वैसे नवाब बनेंगे। जो अच्छी रीति पढ़ते हैं, या ये कहो पढ़ने वालों पर जिन पर बृहस्पति की दशा है, वो सूर्यवंशी में आते हैं। सतयुग में कौन आएगा? जो अच्छी तरह पढ़ेगा। अच्छी तरह कौन पढ़ेगा? जिस पर बृहस्पति की दशा है। जो पढ़ते नहीं और सेवा ही नहीं करते, उन पर बुध की दशा बैठती है। जितना स्व सेवा करेंगे, पढ़ेंगे, स्व सेवा नहीं करेंगे, सबकी सेवा भी नहीं करेंगे, सिर्फ आगे मुरली सुनकर चले गए, है ना, वो उन पर बुध की दशा बैठती है, वो जैसे बुद्धू है, वो फिर राजा तो बनेंगे नहीं, वो प्रजा में आ जाते हैं। फिर ऊंच प्रजा, नौकर चाकर आदि सब इस समय की पढ़ाई के आधार पर ही बनते हैं। ठीक है, इसलिए मुरली तो पढ़नी छोड़नी नहीं बिल्कुल भी, नहीं तो बुद्धू कहेंगे बाबा बुद्धू है तो बच गए बच्चे आज तो। om shanti. रूहानी बच्चों प्रति, या ये कहो आत्माओं के प्रति रूहानी बाप, या ये कहो परमात्मा बैठ समझा रहे हैं। अब रूहानी बाप को कहा जाता है परमात्मा। सभी आत्माओं का बाप एक परमपिता परमात्मा है। वो बैठ ब्रह्मा तन द्वारा समझाते हैं। अब भक्ति मार्ग में मनुष्य कहते हैं त्रिमूर्ति ब्रह्मा। अभी तुम ब्राह्मण ऐसे नहीं कहेंगे, त्रिमूर्ति ब्रह्मा नहीं कहेंगे। तुम तो कहते हो त्रिमूर्ति शिव, अर्थात ब्रह्मा विष्णु शंकर का रचयिता शिव। त्रिमूर्ति ब्रह्मा का कोई अर्थ ही नहीं निकलता। अब ब्रह्मा के तीन मुंह दिखा दिए, उसका तो कोई अर्थ ही नहीं निकलता। तो इन तीनों देवताओं का रचयिता है ही शिव, इसीलिए कहा जाता है त्रिमूर्ति शिव। एक रचयिता, बाकी सभी है रचना। तो बेहद का बाप एक ही है, लौकिक बाप तो हर एक का अपना अपना है। फिजिकल फादर सबका अपना अपना है। इस समय तो सब शिव बाबा के बच्चे बने हैं, स्पिरिचुअल फादर सबका एक है और उसके बच्चे बने हैं। तो बच्चों को मालूम है हम आत्माएं चौरासी का चक्र लगाती हैं, तो बाप तो चौरासी बाप बनते हैं। हद के सतयुग में भी माँ बाप कोई बेहद का वर्षा नहीं देते। सतयुग के लिए बेहद का वर्षा तो अभी तुमको मिलता है, कमाई तो इस समय है। वहाँ लक्ष्मी नारायण की राजधानी है और जो भी राजाई वाले रजवाड़े होंगे, एक राजा तो नहीं होंगे, और भी तो बहुत होंगे, उनके बच्चों को अपने बाप का वर्षा मिलेगा। फिर भी वहाँ सुख बहुत है। और इस समय तुमको बेहद का बाप, बेहद विश्व का मालिक बनाते हैं। और सदा सुख का, सदा सुख का, वो भी 21 जन्मों के लिए वर्षा मिलता है। वहाँ दुख का नाम निशान नहीं होता। तो फिर वाम मार्ग शुरू होने से, विकारी मार्ग शुरू होने से, गिरावट का मार्ग शुरू होने से, पाप का मार्ग शुरू होने से ही दुख शुरू हो जाता है। तो जो भी आए उन्हें यह समझाना है कि तुम्हारे दो बाप है। सबको बताओ कि तुम्हारे दो बाप है, एक शरीर का पिता जो शरीर में बैठी है आत्मा, एक आत्मा का पिता। अब चौरासी जन्मों में तो चौरासी बाप हद के मिलते हैं, शरीर के बाप मिलते हैं। बेहद का बाप यानी आत्माओं का बाप तो है ही एक, तभी कहते हैं गॉड इज वन. तो अभी तुम बच्चों की बुद्धि में ये भी समझ है कि मूल वतन क्या है। अब मूल वतन जो चित्र में दिखाते हो वो भी बड़ा बड़ा बनाना चाहिए, उसमें छोटी छोटी आत्माएं सितारे मिसल चमकती हों। कैसे बनाएंगे सितारे मिसल? फिर बाबा ने एग्जाम्पल दिया, जैसे आगे तुम फायर फ्लाई का हार बनाते थे। क्या था फायर फ्लाई? जुगनू। जुगनू तो टिमटिमाता टिमटिमाता, अब आजकल तो होते जुगनू होते नहीं है, पहले होते जुगनू, फिर टिम टिम करता था। ऐसे बाबा टिम टिम करके लाइट बनाओ। वैसे ये मूल वतन का भी बनाना चाहिए। <clears throat> प्रोजेक्टर शो दिखाते हैं तो उसमें भी मूल वतन का चित्र ऐसा दिखाना चाहिए। झाड़ बड़ा हो तो क्लियर दिखाई पड़े कि हम आत्माएं वहां रहती हैं। ठीक है ना, ऊपर का झाड़ बड़ा होना चाहिए मूल वतन का, उसमें दिखाओ बिंदु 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 फ्लाई फ्लाई गिरा चमक रही टिम टिम कर रही हैं, उससे पता लग जाएगा कि वो तो हमारे आत्माओं का रहने का घर है। तो बच्चों को समझने में भी सहज होगा। तो ये है बेहद का बाबा जो ब्रह्मा द्वारा दैवी संप्रदाय की स्थापना कर रहे हैं। ब्रह्मा द्वारा स्थापना किसकी? दैवी संप्रदाय की। तो तुम अभी ब्राह्मण हो, ब्रह्मा के बच्चे ब्राह्मण हो, फिर बनेंगे दैवी गुणों वाले देवता। अभी सभी में है आसुरी गुण, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, उनको कहेंगे आसुरी अवगुण। तो वाम मार्ग से दुख शुरू होता है। ऐसे नहीं कि रजो प्रधान बनने से द्वापर में, वाम मार्ग में गए, द्वापर में होता है रजो प्रधान, तो रजो ऐसे नहीं कि रजो प्रधान बनने से फट दुखी होते हैं, नहीं, थोड़ी थोड़ी कला कमती होती जाती है। तो मुख्य चित्र है ही त्रिमूर्ति, गोला और नरक स्वर्ग के गोले, नरक का द्वार, स्वर्ग का द्वार। ये पहले पहले समझाने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो झाड़ के चित्र में भी आधा आधा कल्प का माप पूरा है, झाड़ में भी है ना आधा आधा, एक्यूरेट होने से पूरा समझाने में आएगा। तो ये ज्ञान, तो ये ज्ञान जो आपको मिल रहा है, सिवाय बाप के और कोई समझा ही ना सके। तो घड़ी घड़ी समझाने के लिए त्रिमूर्ति का चित्र जरूर चाहिए। त्रिमूर्ति में क्या दिखाओ, ये है निराकार बेहद का बाप, जिसको सभी याद करते हैं, सभी धर्म की आत्माएं याद करती हैं, क्योंकि आत्मा जानती है वो है हमारा बेहद का बाप। उनको दुख में सब याद करते हैं। सतयुग में याद करने की दरकार ही नहीं, वहां सुख ही सुख है कि वो तो है ही सुखधाम। तो सुखधाम में कौन थे? देवताएं। तो देवताएं ही पुनर्जन्म लेते आए हैं। जितने जितने पुनर्जन्म लेंगे उतनी उतनी गिरावट नेचुरल आएगी आएगी। ये भी किसी को पता नहीं। और तुम जानते हो सतो प्रधान से फिर हम कैसे सतो रजो तमो में आते हैं, यानी आत्मा में खाद पड़ती जाती है। तुम्हारी आत्मा जानती है कि हमको चौरासी जन्मों का पाठ बजाना ही है। वो एक्यूरेट हमारी आत्मा में फिक्स है, नूंध है। कितनी छोटी सी आत्मा में पाठ सारा नूंदा हुआ है। छोटी सी आत्मा चिप है, उसमें सारा रिकॉर्डिंग भरी हुई है। ये है घुइयाते घुइया डीप से डीप समझने की बातें। अब कोई भी मनुष्य मात्र, चाहे संन्यासी है चाहे उदासी आदि आदि की बुद्धि में ये बातें आ नहीं सकती। कितनी संस्थाएं हैं, किसी की बुद्धि में ये बातें आ नहीं सकती। बल नाटक कहते हैं, नाटक को ड्रामा नहीं कहा जाता। नाटक क्या होता है? जैसे टैगोर थिएटर में लाइव शो दिखाते हैं, वो नाटक है। और जब ड्रामा, ड्रामा मीन्स जो पिक्चर शूट हो गई उसमें कुछ चेंज नहीं हो सकता, वैसे ही रिपीट दिखेगी, उसे कहते हैं ड्रामा। इसलिए बाबा नाटक और ड्रामा को अलग अलग करते हैं। नाटक को ड्रामा नहीं कहा जाता, तो ये है ड्रामा। ड्रामा बाईस को पिक्चर आदि पहले नहीं थे, पहले पिक्चर नहीं बनी थी, पहले मूवी थी, है ना। इशारों में दिखाते थे, इशारा चार्ली चैपलिन होता था, इशारे इशारे में करते थे, ऐसे होता था पहले। फिर अभी टॉकी बने, अब तो बोल चाल बोलते हैं, चलचित्र जिसे कहते हैं, पहले होते थे, अभी बोलते हैं। हम आत्माएं भी साइलेंस से टॉकी में आती है। साइलेंस जोन कहाँ है? परम धाम, मूल वतन, वहाँ से यहाँ पर हम टॉकी में आती हैं। बोलते तो इस दुनिया में हैं। टॉकी से फिर मूवी में जाए, टॉकी से फिर ये बोलने की दुनिया है, फिर मूवी जहाँ पर इशारे हैं सूक्ष्म वतन में जा करके फिर साइलेंस में जाते हैं, फिर मूल वतन में जाते हैं। इसीलिए तुम बच्चों को सिखाया जाता है कि जास्ती टॉक ना करो। क्या बाबा सिखा रहे हैं? ज़्यादा ना बोलो। बाबा को अच्छा ना ज़्यादा बोलना, एक्सप्लेनेशन ज़्यादा देना, फालतू बोलना, बात जितनी जरूरत उतना बोलो, ठीक है। जैसे रॉयल मनुष्य बहुत आहिस्ते बोलते हैं, तुमको जाना ही है सूक्ष्म वतन में। अब सूक्ष्म वतन का ज्ञान अभी बाबा ने समझाया है कि ये है टॉकी दुनिया जहाँ पर बोलते बहुत है, वो है मूवी। सूक्ष्म वतन में सिर्फ इशारों से बात होती है, वहाँ ईश्वर से बातचीत चलती है। कहाँ? सूक्ष्म वतन में। वहाँ सफ़ेद लाइट का रूप है, आवाज़ नहीं। वहाँ की मूवी भाषा एक दूसरे में समझ जाते हैं। जब वहाँ पर इशारों से भाषा करते हैं ना, सारी एक दूसरे से समझ जाते हैं। जिनका ध्यान का पार्ट होता है ना, वो सारे समझ जाते हैं। तो अभी तुमको जाना है साइलेंस में, वाया मूवी। परमधाम जाएंगे ना, वाया सूक्ष्म वतन जाएंगे। तो बाप कहते हैं मुझे पहले पहले सूक्ष्म सृष्टि रचनी पड़े, फिर पीछे स्थूल।
क्या बाबा कहते हैं? शिव बाबा कहते हैं मैं पहले सूक्ष्म वतन रहता हूँ, बाद में स्थूल दुनिया। दुनिया तो है ही, ऐसा नहीं कि दुनिया बनाते हैं वो, दुनिया तो है ही, है ना। तो कलयुग में आते हैं, पहले सूक्ष्म वतन रहते हैं कि वहाँ पर जो दिखाया त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु शंकर, उनका साक्षात साक्षात कैसे होगा? तो बाबा ने बना दिया पहले साक्षात्कार सूक्ष्म वतन। फिर यहाँ आते हैं कलयुग में, कलयुग में स्थूल दुनिया में सतयुग की दुनिया, सतयुग बनाते हैं यहाँ पर आके। फिर वो गाया भी जाता है ना, मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन। अब मनुष्यों को ये भी पता नहीं कि ब्रह्मा विष्णु शंकर सूक्ष्म वतनवासी हैं और सूक्ष्म वतन में कोई दुनिया नहीं है, सिर्फ ब्रह्मा विष्णु शंकर देखने में आते, इनका आकार देखने में आता है। फिर विष्णु चार भुजा वाला देखते हो, क्यों? क्यों दिखाते चार बाजू? सिद्ध, इससे सिद्ध है कि प्रवृत्ति मार्ग है, परिवारों का मार्ग है, दो लक्ष्मी की बाजू, दो नारायण की बाजू। क्यों दिखाया ये? क्योंकि इसके अपोजिट जो सन्यासी हैं उनका है निवृत्ति मार्ग, आइसोलेशन मार्ग। वो तो घर बार को छोड़ के जंगलों में चले जाते हैं। फिर बाबा ने कहा ये भी ड्रामा है जिसका वर्णन करके बाप समझाते हैं। मुख्य बात तो बाप कहते हैं मन मना भव, अपने को आत्मा समझ, मुझ बाप को याद करो। बाकी सब है डिटेल, वो समझने में टाइम लगता है। नटशल में है बीज और झाड़, एक बीज से इतना बड़ा झाड़ निकल गया, एक नूर से सब जग उपजे। बीज को देखने से सारा झाड़ बुद्धि में आ जाता है, है ना। कौन सा बीज है ये पता लग जाता है कि पेड़ कैसा होगा। तो बाप है बीज रूप, उनको इस झाड़ का और सृष्टि के चक्कर का सारा नॉलेज है। समझाने के लिए सृष्टि चक्कर अलग है, झाड़ अलग है। झाड़ में ये सब चित्र दिए हैं, कोई भी धर्म वालों को दिखाया जाए तो समझ सकते हैं। हम स्वर्ग में तो आ नहीं सकेंगे, है ना। चीज तो एक ही है वो, पर उसमें क्या दिखा दिया? समय दिखा दिया, सत्युग त्रेता द्वापर कलयुग सत्युग दिखा दिया। उसमें भी दिखाया झाड़ में सत्युग त्रेता, पर धर्मों का है, वैरायटी धर्मों का झाड़ है। कौन सा धर्म पहले आएगा बाद में आएगा, खुद समझ जाएंगे वो।
अब भारत जब प्राचीन है तो सिर्फ देवी देवताएं ही थे, बाकी सब कहाँ थे? शांति धाम में रहते हैं। तो तुम बीज और झाड़ दोनों को जानते हो कि बीज <clears throat> वैसे बीज नीचे होता है, ऊपर पेड़ होता है, यहाँ बीज ऊपर में है जिसको कहते हैं वृक्षपति। अब तुम बाप के बने हो तो तुम्हारे ऊपर बैठी हुई है बृहस्पति की दशा, चढ़ती कला की दशा। माना जो बाप के बनते ही हैं, बाबा के बन गए, उनके ऊपर बृहस्पति की दशा कहेंगे। बाबा का बनने से ही आपका जीवन बदल गया, चढ़ती कला शुरू हो जाती है। फिर है चक्र की दशा यानी बुध की दशा। बृहस्पति की दशा वाले जिनके बृहस्पति दशा है, बाबा के श्रीमत के साथ पूरे चलते हैं, वो सूर्यवंशी बनते हैं, सतयुग में आ जाएंगे। बुध की दशा वाले प्रजा में चले जाते हैं। बाबा एस्ट्रोलॉजी बता रहे पूरे पूरे कौन से चक्कर है। सर्विस नहीं कर सकते, <clears throat> जो सेवा नहीं कर सकते वो प्रजा में चले जाएंगे। माना और बाप को याद ही नहीं कर सकते हैं, अमृत वेला उठेंगे भी सो जाएंगे, मुरली के समय भाग जाएंगे, उनको कहेंगे बुद्धू, वो बुद्धू ठहरे। इसमें भी नंबरवार बुद्धू बनते हैं, कोई ऊंच प्रजा कोई कम प्रजा। कहाँ साहूकार प्रजा, फिर कहाँ उनके भी नौकर चाकर। सारा मदार है पढ़ाई पर। फिर पढ़ाई भी <clears throat> सतोगुनी, रजोगुनी, तमोगुनी होती है। पढ़ाई भी होती है ऐसी, पढ़ाई तो एक पढ़ाई पढ़ाई होती है। फिर एक ही बोला, एक सतोगुनी में अच्छी तरह पढ़ाई का मंथन करना, रजोगुनी में ठीक है मुरली सुन ली है ना, फिर तमोगुनी में मुरली का ही उल्टा मंथन कर दिया, अपनी मन मत लगा दी है ना, वो तमोगुणी। फिर बाबा कहते राजधानी स्थापन हो रही है, जो होशियार है वो बाप की याद में भी रहते हैं, सारा झाड़ बुद्धि में रहता है। पढ़ाई से ही टीचर या बैरिस्टर बनते हैं, टीचर फिर दूसरों को भी पढ़ाते हैं। पढ़ते तो सभी हैं, पढ़ाई एक ही है। फिर कोई तो पढ़कर ऊंच चढ़ जाते हैं, कोई फिर वहां ही टीचर बन जाते हैं, है ना। जो सीखे हैं वही पढ़ाते हैं।
अभी तुम भी पढ़ते हो, कोई तो पढ़ते पढ़ते टीचर बन जाते हैं। खुद कहते हैं टीचर का काम है आप समान टीचर बनाना। टीचर ही नहीं बनेंगे तो औरों का कल्याण कैसे करेंगे? टाइम थोड़ा है। असली बात क्या है? टाइम थोड़ा है। जब तक विनाश हो तब तक सीखते रहेंगे। परफेक्ट पूरा कोई भी नहीं है, है ना? फिर तो सीखना सीखना ही बंद हो जाएगा जब विनाश हो जाएगा तो। फिर बाबा पाँच हजार वर्ष के बाद आकर सिखलाएंगे। तो ये पढ़ाई कोई सैकड़ों वर्ष नहीं चलने वाली है। ये तो है ही इस अंतिम जन्म के लिए पढ़ाई। इसमें क्या करना हमने फिर? पढ़ना और पढ़ाना है, और कोई काम नहीं। <clears throat> पढ़ना और पढ़ाना है। अब सब तो टीचर नहीं बन सकते। अगर सभी टीचर बन जाए फिर तो सभी बहुत ऊंच पद पाले। नंबर वार तो होते ही हैं। पहले पहले क्या करना टीचर बन करके? पहले पहले कोई को भी दो बाप का परिचय दो। चित्र होने से अच्छा समझेंगे। त्रिमूर्ति का चित्र तो जरूर साथ में होना ही चाहिए। उसमें दिखाओ ये शिव बाबा है, ये प्रजापिता ब्रह्मा। प्रजापिता ब्रह्मा कौन है? सभी का ग्रेट ग्रेट ग्रैंड फादर। तो जरूर पहले आया होगा ना, सबसे आगे है ब्रह्मा। अभी रचना रच रहे हैं, तो अभी तुम ब्राह्मण बने हो, फिर ब्राह्मण ही बनेंगे देवता। तो ब्राह्मणों का झाड़ छोटा है, ब्राह्मण छोटे थोड़े ही हैं, बाबा के बच्चे थोड़े ही हैं, देवताएं थोड़े ही होते हैं, फिर बाद में वृद्धि को पाते जाते हैं। तो ये तुम्हारा नया झाड़ स्थापन हो रहा है। वो और धर्म वाली आत्माएं तो ऊपर से आती हैं पाठ बजाने, उनकी गिरने की तो बात ही नहीं। यहाँ तो तुम्हारा नया झाड़ स्थापन होता है और माया भी सामने है। झाड़ भी नया स्थापन हो रहा है, माया भी सामने है। तुमको तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना ही है, है ना? ट्रांसफर होना है, ट्रांसफर होना है। क्यों? क्योंकि दुनिया बदल रही है, इसीलिए मेहनत होती है।
देवी देवता धर्म की यहाँ संगम युग पर स्थापना होती है। देवी देवता धर्म की यहाँ संगम युग पर स्थापना होती है। तुम ये भी बतलाते हो कि सतयुग कितने वर्ष का है, सतयुग से फिर कलयुग कैसे बनता है। कलयुग में तमो प्रधान तो सबको होना ही है, क्योंकि तमो प्रधान हो तभी तो फिर सतो प्रधान बने। तुम तमो, तुम सतो प्रधान थे, फिर क्या हो गया? फिर खाद पड़ती गई, एलॉय पड़ती गई। अभी भल कोई नई आत्मा दो तीन जन्म ले तो भी झट खाद पड़ जाती है। उस, उस उनमें ही सुख, उनमें ही दुख भोगती है। जो नई आत्मा पर परम धाम से आएगी ना, दो तीन जन्म की आत्मा होगी, इसी जन्म में, दो तीन जन्म में ही बहुत सुख मिलेगा, लास्ट में दुखी बहुत होगी जाएगी वो। समझ लो लास्ट जन्म की आत्मा है ये। कोई का एक जन्म भी होता है, एक एक जन्म तो हरेक का होता ही है। जब आना बंद हो जाएगा, लास्ट आत्मा पर से आ जाएगी, तब विनाश होगा। फिर सभी आत्माओं को वापस जाना होगा। पाप आत्माएं और पुण्य आत्माएं जाती इकट्ठी हैं। फिर पुण्य आत्माएं नीचे उतरती हैं और संगम पर सारी बदली होती है। तो बच्चों को सारा ड्रामा बुद्धि में रखना चाहिए। बाप के पास ये सारी नॉलेज है ना। कहते हैं मैं आकर सृष्टि चक्कर के आदि मध्य अंत का सारा राज समझाता हूँ। अब भक्ति मार्ग में थोड़ा ही ज्ञान सुनाता हूँ। भगत याद करते हैं तो उनको साक्षात्कार कराता हूँ। भक्ति मार्ग शुरू होता है तब मेरा भी पाठ शुरू होता है। बाकी सत्युग त्रेता में मैं वानप्रस्थ में रहता हूँ, फ्री रहते बाबा सतयुग त्रेता में। बच्चों को सुख में भेज दिया, बाकी क्या करना है बाबा कहते हैं सतयुग में भेज दिया, अब क्या करना है? मैं वानप्रस्थ लेता हूँ, मैं रिटायर्ड लाइफ जीता हूँ। ये वानप्रस्थ लेने की रस्म भारत में ही है, क्योंकि बेहद का बाप कहते हैं मैं वानप्रस्थ में बैठ जाता हूँ, तो बेहद का बाप ही आकर गुरु के रूप में वानप्रस्थ ले जा, ले, ले जाते हैं, वानप्रस्थ में ले जाते हैं।
दुनिया में मनुष्य गुरुओं का संग लेते हैं, किस लिए? भगवान से मिलने के लिए। तो क्या करेंगे गुरुजी? शास्त्र पढ़ाएंगे, तीर्थों पर जाएंगे, गंगा स्नान करेंगे, परंतु मिला तो कुछ भी नहीं। अभी तुमको बेहद का बाप मिला है, दुख से छुड़ाकर रावण राज्य से निकाल राम राज्य में ले जाते हैं, कलयुग से निकालकर सतयुग में ले जाते हैं। तो बेहद का बाप एक ही बार आकर रावण के दुख से छुड़ाते हैं, इसीलिए उनको कहा जाता है लिबरेटर। सतयुग में है ही राम राज्य, बाकी आत्माएं शांति धाम चली जाती है। ये भी कोई नहीं जानते कि मुझ आत्मा का स्वधर्म ही है शांत। मेरा धर्म स्वधर्म का क्या स्वधर्म मेरी आत्मा का शांत। यहाँ पाठ में आने से अशांत बने हैं, फिर शांति याद आती है। असल में रहवासी शांति धाम के हैं। शांति को चाहिए हमारे को, क्योंकि परम धाम में सर्वत्र शांति है, तो वहाँ बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस है, तो वही चाहते हैं यहाँ पर टेस्ट। अब कोई आवाज़ आप बोलेगा, कोई सिंपल बात भी करेगा तब भी लगेगा शांति सी लग रही है। तो अब, अब कहते हैं मुझे शांति चाहिए, फिर कहते हैं मन को शांति चाहिए। समझाया जाता है आत्मा मन बुद्धि सहित है, यानी आत्मा में ही शांत स्वरूप, फिर आत्मा है ही शांत स्वरूप, फिर यहाँ कर्म में आती है, यहाँ शांति कैसे मिलेगी? ये तो है ही अशांति धाम। सतयुग में सुख शांति दोनों है, क्योंकि पवित्रता भी है और धन दौलत भी है। तो बाप समझाते हैं तुमको कितना सुख शांति धन दौलत आदि सब कुछ था, अब फिर तुमको औरों को समझाना है। जिन्होंने कल पहले वर्षा लिया था वो ही अच्छी रीति समझने की कोशिश करेंगे। जो कल पहले आए थे, पहले समझा था, वो भी अभी भी अच्छी तरह समझेंगे। बल देरी से आते हैं परंतु पुरानों से झट आगे चले जाते हैं। देरी से आने वालों को और भी पॉइंट्स अच्छी मिलती है। पहले इतनी गहराई पे पॉइंट्स ही नहीं, अभी फटाफट लेटेस्ट पॉइंट मिलती है, मंथन की हुई बातें मिलती है, इसलिए फास्ट चले जाते हैं।
दिन प्रतिदिन ज्ञान भी सहज होता जाता है, ये भी समझेंगे। अब हमने समझा तो सब है, फिर तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने की मेहनत भी करनी है। ज्ञान तो समझ आ जाएगी, फिर सतो बनना भी था ना, वो कैसे बनेंगे? उसके लिए तीव्र पुरुषार्थ करने लग पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि समझते हैं अभी तो टाइम थोड़ा है, तो जितना हो सके पुरुषार्थ में लग जाए। इसमें क्या हमारी स्टेज क्या होना चाहिए? जितना टाइम मिले चेक एंड चेंज करने में लग जाए, वो भी मौत से पहले। शरीर ना छूट जाए, मौत से पहले हम पुरुषार्थ कर लेवें। क्या पता मौत कब आ जाए। हर घड़ी को अंतिम करने सोचो, बस आज मैंने पूरा योग बल इकट्ठा कर लेना बस। वो, वो फिर अपना चार्ट रखते होंगे। पढ़ाई तो सहज है, बाकी है याद की बात। गाया भी हुआ है, राम सुमिर प्रभात मोरे मन। आत्मा कहती है ना, मेरे मन, मेरे मन राम का सिमरन करो। अब भक्ति मार्ग में तो ये भी किसी को पता नहीं कि राम कौन है। वो फिर कह देते हैं रघुपति राघव राजा राम। कितनी गड़बड़ कर दी है। सबका भगवान वो राम कौन है, मनुष्य कुछ भी समझते नहीं है। Waste of time, waste of money करते रहते हैं। भक्ति मार्ग में time waste, energy waste, money waste करते रहते हैं। और तुम बच्चों को हमने विश्व का राज्य भाग्य दिया था, फिर कहाँ रखा, कहाँ गया? इतने पैसे बाबा ने दिए थे, कहाँ रखे हैं, कहाँ रखे बहन? पाँच हजार वर्ष पहले तुमको स्वर्ग की रजाई दी थी, वो फिर कैसे गवाई, कहाँ गवाई? अब तुम समझते हो कैसे हम नीचे गिरते आए। अभी फिर चढ़ना है। चढ़ती कला एक सेकंड में, उतरती कला पांच हजार वर्ष में। ब्रह्मा सो विष्णु बनने में एक सेकंड, विष्णु सो ब्रह्मा बनने में पांच हजार वर्ष लगते हैं। ये कैसे? एक सेकंड में कैसे?
हैं? एक सेकंड में कैसे पता लग गया? एक सेकंड में मैं आत्मा हूँ, मेरा बाप है परमात्मा, रियलाइज हुआ। रियलाइज करने में एक सेकंड लगा और वर्षा मिल जाएगा, है ना? एक सेकंड लगा रियलाइज करने में। रियलाइजेशन है सारे खेल तो रियलाइजेशन का है, क्योंकि सेल्फ को रियलाइज कर लिया, self realization leads to God realization. कितनी पॉइंट समझाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, अब टॉकी से मूवी, मूवी से साइलेंस में जाना है। यहाँ से जाएंगे हम स्थूल दुनिया से सूक्ष्म वतन, फिर सूक्ष्म वतन में सब इकट्ठे होकर के फिर चले जाएंगे परम धाम। इसलिए टॉकी बातचीत बहुत कम करनी है। आज से सब चेक करेंगे, बहुत जितना जरूरी है ना, कम बोलो, मीठा बोलो, धीरे बोलो, और रॉयल्टी से बहुत आहिस्ते बोलना है, ठीक है। दूसरा, नॉलेज समझने के बाद तीव्र पुरुषार्थ कर सतो प्रधान बनना है। उसके लिए याद का चार्ट रखना है। आज से चार्ट रखो सारे, कितनी देर याद किया। वरदान, शक्तियों को करामत की बजाय कर्तव्य समझकर प्रयोग करने वाले पूजन व गायन योग्य भव। क्या करना है? शक्तियां कौन सी? जब हम योग करते हैं, है ना, योग की शक्ति कितनी मिली, ज्ञान की शक्ति कितनी मिली, पवित्रता की शक्ति कितनी मिली, आत्मिक प्रेम की शक्ति कितनी मिली, शांति की शक्ति कितनी मिली, है ना, वैल्यू की शक्ति कितनी मिली। उन शक्तियों का ना करामत की बजाय कर्तव्य समझकर प्रयोग करने वाले। करामत में ये कोई हमने योग किया, कोई मिरेकल ही हो गया, जैसे रिद्धि सिद्धि वाले मिरेकल्स करते हैं, ऐसे हम मिरेकल नहीं है ये कि चलो मिरेकल कर दिया हमने, कमाल कर दी, नहीं, ये एक कर्त-, अब मेरा कर्तव्य क्या है? पावर आई, शक्ति आई आपको योग से, पवित्र शक्ति आई, शांति शक्ति आई। अब आपका कर्तव्य समझो, मेरा कर्तव्य क्या है? प्रयोग करना है, यूज करना है, दूसरों को भी ये देनी है। मैंने ये मेरे में आई शक्ति, मैं दूसरों को उठाना है, दूसरों को पावरफुल बनाना है, है ना। तब आप पूजन व गायन योग्य, तब आपका मंदिरों में पूजा होगी, मंदिरों में आपका कीर्तन चलेंगे, आपके लोग कीर्तन करेंगे आपके।
तो उसका बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? अपना कर्तव्य है। मैं मैं अच्छा हुआ हूँ, मेरा कर्तव्य पूरे विश्व को, परिवार को मैंने उठाना है, उनकी सेवा करनी है मैंने, ठीक है ना। कोई करामात नहीं मैंने की योग बल से, कोई आप सोचो मेरी करा, मेरा मिरेकल ही हो गया ये, ठीक है ना। मिरेकल ना समझो, और रिद्धि सिद्धि वाले मिरेकल करते हैं, हम तो बस सीधा। बाबा ने कहा ठीक है, सात गुणों शक्ति को क्या करना है? करामत की बजाय कर्तव्य समझकर प्रयोग करने वाले पूजन व गायन योग्य भव। बाबा ने कहा याद द्वारा मेडिटेशन करते हैं, याद द्वारा जो शक्तियों की प्राप्ति होती है, योग से जो बल इकट्ठा होता है, उन्हें करामत समझकर प्रयोग नहीं करना कि मैंने मिरेकल कर दिया, मेरे पास बड़ी पावर आ गई, है ना। मिरेकल समझ के प्रयोग नहीं करना, लेकिन कर्तव्य समझकर कार्य में लगाओ। उन मनुष्यों के पास जो संन्यासी हैं, रिद्धि सिद्धि करते हैं, वो उन मनुष्यों के पास रिद्धि सिद्धि की करामत होती है, लेकिन आपके पास है श्रीमत, विधि से सिद्धि। श्रीमत, श्रीमत से शक्तियां जरूर आती है। बाबा ने जो क्या दिया उस पर करोगे सिद्धि मिलेगी, मिलेगी, सफलता मिलेगी, मिलेगी। श्रीमत से शक्तियां जरूर आती हैं, इसलिए संकल्प से कर्तव्य सिद्ध होते हैं। संकल्प से यानी संकल्प से किसी को कार्य की प्रेरणा दे सकते हो, ये भी शक्ति है ना, थॉट पावर है ना, हमारी थॉट पावर है। इतना अच्छा अच्छा सोचो, दूसरे के लिए शुभ भावना शुभ भावना करो, उसको भी लगेगा नहीं मुझे चेंज होना चाहिए, मुझे ऐसा करना चाहिए। ये थॉट पावर को यूज़ करो। लेकिन श्रीमत में जब अपनी मनमत मिक्स ना हो तब गायन और पूजन योग्य बनेंगे। जैसे बाबा ने कहा है उसको चेंज ना करो, अपना दिमाग ना लगाओ उसमें, या लोगों की बातें फिर ना सुनो। जो बाबा ने कहा है, विधि बताई है, उसी के हिसाब से चलो तो सिद्धि मिलेगी। जहाँ अपनी मदद मिलाई मिक्स होगी तो सारा खत्म हो जाएगी। तब गायन लोग करेंगे आपका, पूजन करेंगे लोग आपका। उसके लिए स्लोगन है, किसी भी प्रकार की हलचल में दिल शिकस्त होने की बजाय बड़ी दिल वाले बनो। बातें तो आएंगी, है ना, पर दिल ना टूट जाए, ले इतनी सेवा की, इतना याद किया, इतना कुछ मिला तो है नहीं कुछ भी। नहीं, बड़े दिल रखो। कौन कह रहा है सेवा करने के लिए, ठीक है। om shanti.